Hello students, welcome to Dhal Sir classes. हम लोग रिसर्च कंटिन्यू कर रहे हैं बेसिक कंसेप्ट के बाद रिसर्च की definition. So today will discuss about the scientific method of research. और जो विज्ञान में या साइंस में हम लोग रिसर्च को समझते हैं, उससे कैसे हम लोग उसको फिर कन्वर्ट करते हैं, सोशल साइंस से जोड़ते हैं। तो बेसिकली साइंस की जब आप बात करते हैं तो उसमें बेसिक साइंस कर कहते हैं एक अप्लाइड साइंस, और जो बेसिक साइंस है उसमें आपकी जो रिलेशंस है मशीन, अरिथमेटिक, जेनेटिक्स, मैकेनिक्स, इसकी बात बेसिक साइंस करता है। और जो चीजें लॉ के अनुसार या जो बेसिक कंसेप्ट है साइंस से, उससे जोड़ के हम बात करते हैं। But once we call applied science, तब हम उसको फिजिकल वर्ल्ड के साथ रिलेट करते हैं और उसकी फंक्शनल पर्सपेक्टिव है विज्ञान का, साइंस का, और वो फिजिकल वर्ल्ड के साथ कनेक्ट करके हम अप्लाइड साइंस की बात करते हैं। Basic science it's part of the arithmetic, mechanics, genetics, जो साइंस की कंसेप्ट है। अप्लाइड साइंस जो फंक्शन है साइंस का और जो साइंस को कैसे हम फिजिकल वर्ल्ड के साथ कनेक्ट करते हैं, तब उसको हम अप्लाइड साइंस कहते हैं। फिर साइंटिफिक नॉलेज की जब बात करते हैं, then what do you understand? Scientific knowledge is nothing but generalized body of laws and hypothesis. So विज्ञान में जो लॉज है, जैसे आप gravitational law, Kepler's planetary motion, जैसे न्यूटन्स की लॉज या आइंस्टाइन्स की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ये सारे लॉज एक यूनिवर्सल फार्मूला की तरह और सबके पास आ, एक फेनोमेना और एक्शंस को डिस्क्राइब करता है। तो साइंटिफिक मेथड को हम एक यूनिवर्सल लॉज या जनरलाइज्ड बॉडी ऑफ लॉज कहते हैं। और इस लॉज के साथ जुड़ा हुआ जो भी साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट या साइंटिफिक फेनोमेना, उसको हम डिस्कस करते हैं। Then when we understand the purpose of scientific study, that how it discover laws and postulate hypothesis that can describe natural or social phenomena. फिर जब हम उसको कहते हैं जो साइंटिफिक स्टडी है, कैसे जो नेचुरल फेनोमेना या सोशल फेनोमेना को कैसे हम एक्सप्लेन करें, that how the scientific knowledge helps to explain the natural or social phenomena. एक प्रकृति में या जो फिजिकल वर्ल्ड में जो फेनोमेना, जो प्रक्रिया है या सामाजिक प्रक्रिया, उसको बताने की जो तरीका है वो साइंटिफिक स्टडी के माध्यम से हम उसको कर पाते हैं।
एक्सप्लेन कर पाते हैं। Then how this scientific knowledge has a relationship with one theoretical level, another is the empirical level. Theoretical level जिसको आप सैद्धांतिक आधार मानते हो, और एक एम्पिरिकल जो हमारी डाटा बेस्ड, जो आपको फील्ड वर्क या एक्सपेरिमेंट बेस्ड है, जो हम ऑब्जर्व करते हैं, जो हम फील्ड वर्क करते हैं, उस बेसिस पे एम्पिरिकल लेवल की बात होती है। थ्योरेटिकल लेवल में there are relationship between the natural और social phenomena with respect to different abstract ideas. तो जैसे आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स हो, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी हो, तो उस बात को हम कैसे एक ऑब्जेक्ट uh, आसमान से नीचे गिरता है, उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण की वजह से उस ग्रेविटेशनल फोर्स कैसे मेजरमेंट किया जाता है। तो ये जो थ्योरेटिकल पार्ट है किसी भी साइंटिफिक नॉलेज को समझने के लिए, वो आपकी कंसेप्ट को सोशल वर्ल्ड के साथ जोड़ के बताता है। Whereas the empirical level is concerned with that how these observations has a relationship with the reality. तो इसका मतलब जो वास्तविकता है और उस वास्तविकता के साथ आपकी जो थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, वो दोनों की रिलेशनशिप को एक कंसेप्ट और थ्योरी की पॉजिटिव एस्पेक्ट को बताता है। That means one theory can have some importance where you relate with the observations of reality. जो वास्तविकता के साथ अवलोकन करते हो, वास्तविकता समाज की जो वास्तविकता की घटना के साथ आपकी ऑब्जर्वेशन है, उस ऑब्जर्वेशन से हम थ्योरेटिकल कंसेप्ट को साथ जोड़ के साइंटिफिक नॉलेज को एस्टैब्लिश करते हैं। जब हम साइंटिफिक नॉलेज की बात करते हैं, then we understand the two important way to understand the scientific principles of research. One is the inductive and deductive. और आगमन निगमन ये जो तरीका है साइंस से शुरू हुआ था, but it has a strong relationship with the social science as well. तो नेचुरल साइंस या साइंटिफिक प्रिंसिपल्स में जब हम एविडेंस के साथ बात करते हैं तो किस आधार पर हम इंडक्टिव कहते हैं, जैसे पर्टिकुलर टू जनरल, फिर डिडक्टिव जनरल टू पर्टिकुलर। तो हम लोग जब पॉजिटिविज्म की बात करते हैं तब हमें ये लगता था कि हम लोगों ने एक ऑब्जेक्ट देखा, उस ऑब्जेक्ट के बराबर, जैसे वही take example, I saw a swan which is white in color, you saw a swan that is also white in color, then हम लोगों ने मान लिया दुनिया की सारे swans white.
तो जैसे हम कहते हैं all swans are white, white, all men are mortal, तो ह्यूमन बीइंग को मॉर्टल कहते हैं जो सब एक दिन एक ना दिन एक दिन मरते हैं। तो ये जो एविडेंस बेस्ड साइंटिफिक प्रिंसिपल के साथ जुड़ा हुआ inductive, how it is a relationship with social science research? क्या समाज में ऐसा हो सकता है? क्योंकि साइंस तो यही मानता है कि अगर एक ऑब्जेक्ट को नीचे खींचा ग्रेविटेशनल फोर्स तो सारे ऑब्जेक्ट को नीचे खींचता है, इसलिए हम यूनिवर्सली मानते हैं that every object is attracted और टुवर्ड्स the gravitational force. तो ग्रेविटेशनल फोर्स के माध्यम से हम इसको एम्पिरिकली भी रिसर्च ऑब्जर्व भी किया और देखा। But when it is part of the deductive research, so deductive research is giving uh, the idea of uh, the Popper, Karl Popper, when it is understood that it is not that uh, principle which is one to many, it can be many, means general to the particular. So theory testing is important here in terms of the deductive research, because the theory is already established to understand a phenomena, to understand a scientific uh, idea or scientific knowledge. Then you prove it that how these general things can lead, lead towards a particular thing. So that means it gives that how you can validate the theory, and then it can more refined way, strengthened way, and you can expand the idea or the concept or the theory. जब हम इंडक्टिव और डिडक्टिव की बात करते हैं तो हम इंडक्टिव बात जब भी करते हैं, हम लोग philosopher Francis Bacon, who is considered to be the father of inductive uh, aspect और inductive research, तो अगर इंडक्टिव रिसर्च की बात करते हैं तो बेकन जो फिलोसोफर है उनकी बात करते हैं, क्योंकि डार्विन्स की theory, Mendel's theory of genetics, ये सारे चीज इंडक्टिव रीजन के साथ जुड़ा हुआ है। तो डार्विन्स की थ्योरी ऑफ इवोल्यूशंस या जो मेंडल्स थ्योरी हम लोग जेनेटिक्स में पढ़े हैं, साइंस स्टूडेंट्स जिसको भी आइडिया होगा, ये इन पर्टिकुलर ये प्रिंसिपल्स बेकन की आइडिया से प्रभावित थे जो इंडक्टिव अप्रोच से देखना चाहते थे। So there are three conditions where you understand that how the inductive approach is justified or legitimized. That how, because there must be a large number of observation statements. तो जैसे कि मैंने कहा that you see one particular phenomena, all many number of people can see or observe uh, that phenomena or the statements, then that observation must be repeated under a large range of circumstances and conditions. तो हमने देखा, कहाँ देखा, पर्टिकुलर एरिया में देखा, बट हम पर्टिकुलर एरिया के साथ नहीं देख सकते हैं, एक डिफरेंट एरिया डिफरेंट सर्कमस्टांसेस भी उस चीज को देखना पड़ेगा, उसको ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा। तो पहला चीज कंडीशन था large number of observation.
Second, ये जो ऑब्जर्वेशन होगा डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट कंडीशंस में होगा। Third, no observation statement must contract contradict the derived general generalizations. तो यहाँ पे जो जनरल स्टेटमेंट है रिलेटेड टू your observation, तो वहां पे कोई कंट्राडिक्ट होना नहीं चाहिए। That means that your idea of observation is not going to vary from a larger aspect of the observation where you find that which is general and which is universal. जब हम डिडक्टिव रिसर्च की बात करते हैं, then जब आप फल्सिफिकेशन की बात करते हैं, कार्ल पॉपर की बात करते हैं, तो यहाँ पे डिडक्टिव मेथड कार्ल पॉपर की फल्सिफिकेशन की रिलेट करते हैं, कंजेक्चर, रेपुटेशन और फल्सिफिकेशन। ये तीनों जो पॉइंट कार्ल पॉपर अपने रिसर्च जो क्रिटिक्स ऑफ पॉजिटिविज्म में करते हैं, so it's very much similar to deductive research. So if there is question that who is influenced by the hypothetico deductive method, अगर आप क्रिटिक्स ऑफ पॉजिटिविज्म में कार्ल पॉपर का नाम है, so that would be the best answer. Why? Because he criticized the inductive approach and positivistic approach of the research. तो आपने इंडक्टिव रिसर्च की बात हम लोगों ने डिस्कस किया, उसी को इन्होंने क्रिटिसाइज किया। सिमिलर पॉइंट that positivism या प्रत्यक्षवाद की जो आइडिया था उसको भी उन्होंने क्रिटिसाइज किया था। That means he was not agree with the idea that when you see a swan and I saw a swan and we conclude with all swans are white, इस चीज में वो सेटिस्फाई नहीं थे। He was uh, with means huge uh, criticize के माध्यम से और फल्सिफिकेशन आइडिया को अप्लाई किया that until unless I see a I don't see a black swan, then how we agree that all swans are white. तो हम लोग अभी तक सारे स्वान्स को देखे ही नहीं, तो कैसे हम उस कंक्लूजन में पहुंचेंगे? तो इस वजह से वो पॉजिटिविज्म या इंडक्टिव स्ट्रेटेजी को क्रिटिसाइज किया। And he considered that deductive strategy can be a better strategy for the scientific understanding और scientific theory. So inductive logic से बेहतर लॉजिक कार्ल पॉपर के हिसाब से that would be the deductive logic, where you find that a particular theory or concept can be proved, uh, which is uh, lead to uh, the uh, general theory or uh, the universal theory or concept can prove the particular idea, particular observation. So that would be the appropriate logic for the deductive research according to Karl Popper's idea. तो पॉपर की जो आइडियाज की हम बात कर रहे थे, that it is not necessarily that you observe uh, the reality is observed directly. So why? Because uh, deductive strategy also having a step different steps. What is that? The first thing that uh, begin uh, by putting forward a tentative idea, or uh, a hypothesis or a set of hypothesis that form a theory. मतलब एक परिकल्पना जो थ्योरी के साथ जुड़ा हुआ है, उसी से हम शुरू करेंगे that how we can criticize, how the idea of conjecture can relate with that theory. Then with that help, uh, you find that uh, there are specifying the conditions under which hypotheses are expected to hold or deduce a conclusion or a number of conclusions. So that means एक particular hypothesis से हम उसको deduct करते हैं towards the conclusion or multiple conclusions. Then the third step, examine the conclusions and the logic of argument which can produce uh, the idea of understanding related to the existing theories. तो जो theories से हमने शुरू किया था, जिसको हम accept किए थे as general और universal, but उस चीज को हम समझने के लिए जो conclusion, जो logic हम लोगों ने produce किया through the idea of deductive method, so that gives a advanced understanding of our research. So that is why Popper argues that deductive method is uh, important because it helps to falsify uh, conjecture and refutation of the existing uh, reality. तो जो चीजें आपको है exist कर रहा है as a principle, as an observation, as a reality, so that can be deduced to different conclusions or multiple conclusions to understand the theory or the knowledge in a better way. Thank you so much for watching Dhal Sir classes.